Hello friends, कैसे हैं आप लोग? मैं आ गया हूं आपके बीच फिर से अपने जो थोड़ा सा जर्नी का एक छोटा सा विराम लग गया था उसको फिर से मैं कंटिन्यू करने के लिए आ गया हूं। तो हम लोग class 12th का मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट जो चैप्टर चल रहा था उसको हम लोग डिस्कस कर रहे थे फुल डिटेल में। उसी डिस्कशन में हम लोग एम्पियर्स लॉ तक पढ़ लिए थे, उसका एक एप्लीकेशन भी पढ़ लिए थे और उसी के आगे हमने कहा था, और हम इस देखिए ये चैप्टर एक ऐसा था जिसमें सारे के सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर थे, टॉपिक थे। किसी भी टॉपिक को आप ये नहीं कह सकते हो कि भैया कि ये लेस इंपॉर्टेंट है। तो मैंने कहा था इस चैप्टर के सारे टॉपिक को आपको तैयार करना है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक मान करके, ठीक है। तो चलते हैं सीधे अपने आज के टॉपिक पर। उससे पहले भैया जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपके काम की चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। चलते हैं सीधे सीधे हेडिंग डाल लेते हैं। जो आज का भैया हमारा टॉपिक है वह है solenoid. बहुत इजी, बहुत ज़्यादा इजी है solenoid. भैया इसमें दो पार्ट हम पढ़ेंगे solenoid के अंदर। पहले पार्ट में हमको ये बताना रहेगा कि solenoid के अंदर या बाहर कहाँ पर फील्ड स्ट्रांग होती है। दूसरे पार्ट में हम लोग ये पढ़ेंगे कि आपने जहां पे बताया होगा कि स्ट्रांग फील्ड है वहां पे कितनी स्ट्रांग है, उसकी उसके लिए एक फॉर्मूला ड्राइव करना पड़ेगा, ठीक है। बहुत आसान है, बस देखते रहिएगा। तो सबसे पहले भैया solenoid होता क्या है ये तो पता हो जाए ना। solenoid कुछ नहीं भैया, एक वायर होता है, कंडक्टिंग वायर को अगर हम इस फॉर्म में, कंडक्टिंग वायर को इस फॉर्म में हम अगर इसको अरेंज कर देते हैं, इस फॉर्म को बोलते हैं भैया हेलिस्क फॉर्म। क्या बोलते हैं इस फॉर्म को? हेलिस्क, एक स्प्रिंग नुमा कह सकते हो। अगर इस तरीके से उसको लपेट देते हैं तो ये क्या बन गई हमारी, एक solenoid बन गई। और जो उसमें भैया वायर लेते हैं उसकी खासियत होती है कि वो वायर लेंथ के कंपैरिजन में इसको जो डायमीटर होता है उसको हम निगलेक्ट कर सकते हैं। समझ गए होंगे कि हमको मोटा तार नहीं लेना है, इसमें हमको पतला तार लेना है, लंबाई ज़्यादा होगी, डायमीटर कम होगा, ठीक है। चलो ये तो समझ गए कि solenoid होता क्या।
दूसरा बात कभी-कभी पूछ देते हैं कि solenoid किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, पूछ सकते हैं। तो भैया solenoid, भाई ये चैप्टर क्या पढ़ रहे हो आप, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, मतलब करंट फ्लो करोगे तो उसकी वजह से उसमें क्या, वहाँ पे क्या डेवलप होगा, मैग्नेटिक इफेक्ट या मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगा। बस यही इसका प्रिंसिपल है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। ठीक, अब solenoid करता क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है भैया, solenoid करता क्या है, तो ये क्या करता है, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है मैकेनिकल एनर्जी में। ध्यान रखिएगा, जो solenoid है वो आपको वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किसमें, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। और ये चीज़ जो मैंने लिख दी है आपके सामने, इसमें मैं इंपॉर्टेंट भी टिक किए दे रहा हूँ। ठीक है, अब उसके बाद हम लोग आते हैं, जो मैंने कहा था ना इसमें दो पार्ट में इसको हमको पढ़ना है। अब आते हैं फर्स्ट पार्ट का डिस्कशन करने के लिए कि आखिर solenoid के अंदर कहाँ पर फील्ड स्ट्रांग होगी, कहाँ पे फील्ड वीक होगी। ठीक है, अब बहुत इजी टॉपिक है, बहुत इजी है। ठीक है, देखो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, solenoid बना लेता हूँ, बड़ा सा फिगर बनाएंगे जिसे आपको समझने में आसानी हो, इस तरीके से। ठीक है, बस समझते चलिएगा। ये थ्री डी फिगर है, जिसे आपको अगर आपने स्प्रिंग देखी है तो आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से फिगर बनेगा। हमको क्या करना है, इसमें करंट को फ्लो करा दो आप, इस solenoid में करंट को फ्लो करा दो। ठीक है भैया, लो कर, हमको क्या करना है, ये मैंने बना दिया करंट की डायरेक्शन। ठीक है, देखते रहिएगा, बहुत ध्यान से फिगर देखना है, क्योंकि अगर फिगर बन गया उसके बाद फिर नहीं समझ पाएंगे। बस आपको लगे धीरे धीरे लगे हाँ आपको फिगर समझते चलना है किस तरीके से फिगर बन रहा है। ठीक है, इस तरीके से मैंने फिगर बना दिया। अब आपको पता है कि इस जब करंट फ्लो होगी तो सिंपल सी बात है मैग्नेटिक फील्ड तो जनरेट होगी होगी। और मैग्नेटिक फील्ड कब जनरेट होती है, जब वहां पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी। तो यहां पर हमको क्या करना है, हमको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनानी है। ठीक है, देखो हम यहां पर क्या करते हैं, एक पॉइंट यहाँ ले, यहाँ पे ले लेते हैं, एक पॉइंट यहाँ ले लेते हैं, एक पॉइंट यहाँ पे ले लेते हैं, एक पॉइंट यहाँ ले लेंगे, एक पॉइंट यहाँ ले लेंगे, एक पॉइंट यहाँ ले लेंगे, ठीक है। इसको हम ऐसे समझ सकते हो, सपोज करो ये स्प्रिंग है, इस पे मैंने एक वायर लपेट दिया, तो एक पे पीछे का तो एंड आपको दिखेगा नहीं, आपको ये बाहर बाहर वाले वायर दिखेंगे। तो मैंने एक पॉइंट यहाँ पे ले लिया, एक पॉइंट यहाँ पे ले लिया, ठीक है। जैसे अगर मैं इनको डॉट डॉट करके बना दूं ये, तो इन डॉट का मतलब है कि ये पोर्शन पीछे का है और ये पोर्शन आगे का है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इनको डॉट डॉट करके बना देता हूँ, जिससे और आपको आसानी हो जाए समझने में, ठीक है। ये हो गया, मतलब ये डॉट डॉट जो है वो क्या है, पीछे का पोर्शन जो आपको नहीं दिख रहा है, और जो डॉट, जो डार्क लाइन है ये आपको दिख रही है, ठीक है। देखो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस पे सबसे पहले यहाँ पे फोकस करो अपने आप को। ये करंट जा रही ऊपर की तरफ, हमको इसकी वजह से यहाँ पे फील्ड देखनी है। मैंने क्या रूल बताया था आपको, मैंने दो रूल आपको बताए थे। राइट हैंड थंब रूल यहाँ पे यूज करिए, right hand thumb rule. Current ऊपर जा रही है, हमको ऐसे देखना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पे करंट जा रही है ऊपर की तरफ, तो अंगूठा ऊपर, तो यहाँ पर क्या होगी, यहाँ पर अगर हम एक सर्कल बनाएं मैग्नेटिक फील्ड लाइन को शो करने के लिए, तो यहाँ पे क्या बनेगा, इस तरीके से करंट की डायरेक्शन बन गई, ठीक है। देखो इस तरीके, अगर हम ऐसे देखें, देखो ये ऊपर, तो अगर ऐसे ऐसे पकड़ते हैं, ये ऊपर जा रही है तो ऐसे पकड़ेंगे तो इस तरीके से, ठीक है, बिल्कुल सेम हर जगह करंट की जो डायरेक्शन है वो क्या है, सेम है। ये ऊपर ही जा रही है, ये भी ऊपर जा रही है, ये भी ऊपर जा रही है, राइट। यहां पर भी हम बिल्कुल सेम टू सेम बना लेंगे, यहां पे बिल्कुल हम लोग सेम टू सेम बना लेंगे, ठीक है। बस आपको जो थोड़ा माइंड यहाँ पे लगाना होता है वो सिर्फ और सिर्फ इसको लगाना होता है कि आखिर ये मैंने कैसे बना दिया, ठीक। भाई थ्री डी फिगर है ये, तो इसको बोर्ड पे तो टू डी बन सकता है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से कोशिश करते हैं। देखो इस पे अगर हम इस पे सपोज करो जो रेड वाली पट्टी है ये का कॉइल है, ये वाली एक लाइन है, पीछे का तो रेड आपको दिख नहीं रहा है। एक मैंने यहाँ पे पॉइंट ले लिया और यहाँ पे करंट फ्लो रही है ऊपर की तरफ। अब जरा देखो यहाँ पर फील्ड किधर होगी, राइट हैंड थंब रूल, तो यहाँ पर क्या होगी फील्ड, इस वहाँ पे एक सर्किल अगर बनाएं तो इस तरीके से सर्किल बनेगा जिसमें करंट की डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन इधर होगी, बिल्कुल सेम वही बना दिया, ठीक।
दूसरा अगर हम सर्किल यहाँ पे बनाएं तो सभी में दूसरा बना दो सर्किल आप, ठीक है। मैंने ये दूसरा सर्किल बना दिया। अब इसमें भी तो फील्ड की डायरेक्शन सेम टू सेम होगी, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर भी बिल्कुल सेम टू सेम। तीसरा बनाना चाहो, ले भैया मैंने तीसरा भी बना दिया। आप कहोगे सर कितने चक्कर बनाएंगे, ठीक है। देखो भैया पूरा क्लियर हो जाएगा, बस आप देखते रहिएगा। अब इसमें डायरेक्शन बना दी, देखो इसमें भी इधर, इसमें नीचे, इसमें इधर, इसमें यहाँ पर, इसका बना ये नीचे, ये इधर, ये इधर, ये इधर, ठीक है। और उसके बाद में इसका बनाए, ये इधर, ये इधर, ये इधर और ये इधर, ठीक, क्लियर। अब उसके बाद अगर आप चौथा बनाओगे तो चौथा तो भाई यहाँ पे नहीं बना सकते क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कट होने लगेंगी, लेकिन आपको पता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी भी एक दूसरे को कट नहीं करती हैं। तो यहाँ पे जब नेक्स्ट लूप बनाओगे तो यहाँ पे इनका मिला जुला रूप बनने लगता है इस तरीके से, जिससे यहाँ पर एक भी लाइंस कट नहीं होती हैं, ठीक। डायरेक्शन सबकी सेम रहेगी, डायरेक्शन कहीं से भी उल्टा सीधा नहीं आएगी, ठीक। ये हमारे ये solenoid, ठीक है। अब ये तो बन गया ऊपर का पोर्शन। अभी देखो जरा भैया, ये पट्टी नीचे भी तो है, बस हमको यहां पे देखना है। अब देखो इस लूप में तो करंट ऊपर जा रही है और इस वाले लूप में करंट नीचे आ रही है, दोनों में अंतर क्या है? करंट की स्ट्रेंथ तो सेम है, अंतर क्या है भाई? डायरेक्शन का अंतर है। इसमें करंट ऊपर जा रही है और इसमें करंट नीचे आ रही है। जब सिर्फ करंट की डायरेक्शन का अंतर होता है तो फील्ड लाइंस की डायरेक्शन भी बदल जाती है। जैसे करंट की डायरेक्शन वैसे फील्ड लाइंस की डायरेक्शन बदल जाएंगी। तो यहां पर अगर हम ये करंट नीचे आ रही है तो यहां पर अगर हम सर्कल बनाएंगे तो इसमें करंट की डायरेक्शन क्या होगी? अब देखो जरा, इसमें तो इस तरीके से था, इसमें क्या हो जाएगा? उल्टा हो जाएगा। तो यहां पर हम लोग भैया इसको हम लोग इस तरीके से कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से देखो दोनों उल्टे हो गए, ठीक, बिल्कुल, बस यही समझना था। यहाँ पर भी एक सर्कल बना दो और इसमें भी ऐसे बना दो आप, ठीक है। कोई कठिन लग रहा है? नहीं कठिन है, बस आपका दिमाग यहीं पे होना चाहिए। एक और लाइन बना दो, ये बना दी, ये बना दी, इसमें भी डायरेक्शन बनाओ इस तरीके से, ठीक है। बस पहली स-, पहला सर्किल बनाने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, बाकी नहीं। अब अगर नेक्स्ट बनाना चाहें, लो भैया एक और बना दो, उसमें क्या दिक्कत है, जितना मन हो उतना बनाओ, ठीक है। बस अगर एक बार कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है फिर कोई दिक्कत नहीं है। लो भैया इस तरीके से यहाँ पे बना दें, ठीक है। अब चौथा लूप बनाओगे तो फिर एक वो मिला जुला रूप बनेगा इस तरीके से, ठीक है, ये बन गई। अब देखो ये बन गया हमारा solenoid के अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन। आपको दिमाग खड़बड़ा गया होगा, अरे क्या हो गया, लेकिन अगर शुरू से ध्यान से देख रहे हो तो इस फिगर में कुछ नहीं है, ठीक है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। अब यहाँ पर देखिए जरा, अगर मैं आपको बस समझाने के लिए, क्योंकि उसमें solenoid भी तो नहीं दिख रही होगी, तो यहाँ पर मैं फिर से एक लाइन दोहराए दे रहा हूँ जिससे आपको solenoid दिखनी दिख जाए, ठीक है, जिससे आपको ये दिख जाए कि हाँ भैया यही हमारी solenoid थी। ये तो लाइंस एक ही जैसी हैं भैया, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ये आपकी बन गई, ये थी आपकी ओरिजिनल solenoid ये, ठीक, आई थिंक आपको दिख रहा होगा। अब जरा देखो ये solenoid है, इसके बीच देखो जरा, इस solenoid के अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन देखो जरा। इस solenoid के बीच में डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस सब सेम डायरेक्शन में है, एक डायरेक्शन में है, सभी की एक डायरेक्शन है। इसलिए solenoid के अंदर आपकी जो फील्ड की स्ट्रेंथ होती है वो स्ट्रांग होती है, ठीक है। हम solenoid के एंड पे बात नहीं कर रहे हैं, मिड पे बात कर रहे हैं भैया, ये ध्यान रखिएगा। यानी कि inside the solenoid the strength of magnetic field is strong, ठीक है। और चलो हम बाहर देख लेते हैं। देखो भैया अब बाहर की बात करते हैं। देखो यहां पे एक लाइन ऊपर जा रही है, एक लाइन नीचे आ रही है। आप कहोगे सर ये तो solenoid के अंदर है, नहीं, ये थ्री डी भैया फिगर है, ये जस्ट solenoid के ऊपर वाला पोर्शन होता है। ठीक, यहां पर एक लाइन ऊपर जा रही, एक लाइन नीचे आ रही, दोनों की डायरेक्शन अपोजिट। यहां पर देख लो, यहां देख लो, यहां देख लो, डायरेक्शन अपोजिट होने से यही होता है कि यहां पर जो फील्ड की स्ट्रेंथ है वो वीक हो जाती है। ठीक, तो यहां से हमको एक कंक्लूजन मिल गया कि outside the solenoid the strength of magnetic field is weak, but inside the solenoid the strength of magnetic field is strong, but not the end of the solenoid. हम एंड की बात नहीं कर रहे हैं, हम मिड की बात कर रहे हैं। ठीक, तो ये फिगर हमको यही बताता है कि solenoid में कहां पर फील्ड स्ट्रांग है, कहां पर फील्ड वीक है। आई थिंक आपको इस, आपको इस फिगर से पूरा क्लियर हो गया होगा। एक बार आप घर पे प्रैक्टिस कर लेंगे और आपको पूरा का पूरा क्लियर हो जाए। ठीक, अब हमको क्या करना है, आपने पहला पार्ट तो सॉल्व कर दिया। नेक्स्ट पार्ट में हमको करना क्या है, हमने कहा ना solenoid के अंदर फील्ड स्ट्रांग होती है, तो कितनी स्ट्रांग होती है हमको ये देखना है। ठीक, चलो भैया अब हम देखते हैं कि solenoid के अंदर जो फील्ड स्ट्रांग होती है तो वो कितनी स्ट्रांग होती है, ये हमको चेक करना है। ठीक है, एक भैया ये वाइवा का क्वेश्चन बन जाता है कि solenoid में कहाँ पर फील्ड स्ट्रांग होती है। ठीक है, अब आप भूलेंगे नहीं बिल्कुल भी। चलो अब हम लोग स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड निकालते हैं कितनी है। देखो सबसे पहले बना लेते हैं, ये मेरी एक है solenoid. ठीक है, अभी हम तार नहीं दिखा रहे हैं इसमें। अब solenoid के अंदर अभी हमने देखा कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी वो कैसी थी, बिल्कुल सेम डायरेक्शन में थी। तो मैंने ये बना दिया मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन इनसाइड द solenoid. ये क्या भैया आपका बी। ठीक है, हमको अब बी निकालना है कि यहां पर कितनी है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। अभी इसको यही नहीं लिखेंगे। तो यहां पर हम क्या करते हैं भैया, यहां पर इससे पहले मैं आपको एक एम्पेरियन लॉ पढ़ा चुके थे, एम्पेरियन सर्कुलर लॉ, एम्पियर का सर्कुलर लॉ, वो हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया ए बी सी डी, ये क्या भैया आपका ये एम्पियर, एम्पेरियन लूप है। ठीक है, ये ए बी सी डी, ठीक है, जिसमें ये सब लेंथ कितनी है, एल लेंथ के हैं।
ठीक है, सबकी लेंथ यहाँ लिख देंगे, length of A B equal to कितनी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर let small n is equal to number of turn in per unit length. ये चीज जो मैंने लिखी है इसको की पॉइंट भी बोलते हैं, ठीक है, इसकी बहुत जरूरत अभी आगे हमको पड़ने वाली है। तो सबसे पहले एम्पियर्स लॉ लिख दें, as we know that, as we know that line integral B dot dl is equal to mu naught I equation first, ठीक है। हमको एक बार ये एल एच एस इस लूप के लिए लगाना है और आर एच एस भी लगाना है। तो सबसे पहले हमको एल एच एस और आर एच एस की वैल्यू अलग-अलग निकालना है, इसमें रख देना है, आंसर आ जाएगा। ठीक, देखो तो यहाँ पर सबसे पहले हम एल एच एस ले लेते हैं, line integral B dot D L, ठीक है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं B D L cos theta, ठीक है। ये किसके लिए है, पूरे लूप के लिए, तो यहाँ पे लिख देंगे ए बी सी डी, ठीक है। अब ये इसको हम अलग-अलग लूप में भी तो तोड़ सकते हैं ना, तो इसको हम क्या ऐसे लिख सकते हैं, B D L cos theta, चार पार्ट में लिखेंगे। ये हो गया ए बी के लिए, ठीक है, ये हो गया बी सी के लिए B D L cos theta, ये हो गया बी सी हो गया सी डी, ये हो गया सी डी के लिए B D L cos theta plus, और ये हो गया हमारा डी ए के लिए डी ए, ये हो गया B D L cos theta, ठीक है। मैंने क्या किया, चारों पोर्शन के लिए मैंने अलग-अलग ये रूल लगा दिया। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अब देखो जरा, अगर हम बीसी और डीए को देखें, बीसी और डीए को देखें तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस तो इधर हैं और ये जो वायर है डीसी और बीसी ये उसके परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो यहाँ पे एंगल कितना बन गया, 90। तो इसका मतलब क्या हुआ, बीसी और डीए ये हो गया 0। क्यों? क्योंकि यहाँ पे थीटा कितना है, 90 है। यहाँ पे भी लिख देंगे थीटा कितना है, 90 है, ठीक है, क्योंकि बी और इस लेंथ के बीच में बन रहा है 90। क्लियर।
सी डी ये पोर्शन हमको पता है कि solenoid के बाहर तो फील्ड वीक होती है और ये पोर्शन कहाँ पे है, इस solenoid से बाहर है, तो ये भी क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये पोर्शन भी यहाँ पर जीरो हो जाएगा, क्यों, क्योंकि ये बी इक्वल टू जीरो, ये हो गया आउटसाइड, ठीक है, ये पोर्शन जीरो हो गया आउटसाइड की वजह से और ये हो गया 90 की वजह से, तो बचा क्या हमारे पास, ये यहाँ पे एंगल कितना होगा, देखो जिस डायरेक्शन में ये लेंथ ए बी इस डायरेक्शन में, तो वे ये भी उसी डायरेक्शन में, तो थीटा क्या हो गया, जीरो हो गया। तो इसको भाई यहाँ पे लिख देते हैं ए बी, ये हो जाएगा B D L cos zero, तो ये हो गया हमारा बी डी एल, ठीक है। अब बी तो हमको निकालना ही है, बी बाहर निकाल दो, क्या बचा, line integral A B D L, ठीक है। डी एल क्या था, इस पे छोटा सा पोर्शन मानो ये लिया, ये क्या था, इसका डी एल पोर्शन था। अब इंटीग्रेशन मतलब होता है कि छोटे छोटे इस पर जितने भी डी एल हों सबको जोड़ दो, क्या मिलेगा, इसकी लेंथ ही तो मिल जाएगी। तो यहाँ पर हम इसको ले सकते हैं बी एल, यानी कि line integral A B C D B dot D L, इसकी वैल्यू कितनी आ गई, बी इंटू कैपिटल एल, ठीक है, क्योंकि मैंने इतने की जगह कैपिटल एल रखा है। तो एल एच एस तो मेरा सॉल्व हो गया। आर एच एस की बात कर लेते हैं। आर एच एस क्या है, म्यू नॉट आई, आई क्या था, नेट करंट, क्या था, नेट करंट। अब यहां पर स्मॉल एन, भाई नंबर ऑफ टर्न तो बात है, नंबर ऑफ टर्न यहां पे लिख देंगे, बाकी सब वही रहेगा। Small N is equal to number of turn in per unit length. अब देखो हमको इससे इससे मतलब नहीं है, ये लेंथ है, एक यूनिट लेंथ में नंबर ऑफ टर्न कितने हैं, स्मॉल एन है, तो एल लेंथ में कितने हो जाएंगे, एन इंटू कैपिटल एल, बस उससे मल्टीप्लाई कर देना है, बस ये आ गया मेरा आर एच एस, ठीक है। क्योंकि ये क्या थी हमारी, ये थी नेट करंट, ठीक है, तो यहां पर नंबर ऑफ टर्न वाला फैक्टर भी यहां पर ऐड होगा, क्लियर। बस कुछ नहीं करना, अब हमको स्टार और स्टार डैश को कहां पुट कर देना है, इक्वेशन वन में पुट कर देना है, बस आंसर आ जाएगा।
Now put equation star and star dash in first, put कर दो, B L is equal to mu naught N L, कुछ कटेगा, कट गया, तो आंसर क्या आ गया, म्यू नॉट एन आई। ये भैया जो फॉर्मूला आपके सामने आया B is equal to mu naught N I, ये solenoid के मिड पर कितनी फील्ड होगी ये बताता है। जहां पर आई क्या है, उस solenoid में फ्लो होने वाली करंट, एन क्या है, number of turn in per unit length. ध्यान रखिएगा ये पोर्शन बहुत ही सेंसिटिव है, ठीक है, number of turn in per unit length. कहीं कहीं आपको ये फॉर्मूला इस टर्म में भी लिखा मिलेगा, देखो जरा, ये है टोटल नंबर ऑफ टर्न, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, देखो total number of turn is equal to N into L, ठीक है ना, बस स्मॉल एन की वैल्यू रख दो यहाँ पे, तो B is equal to mu naught capital N, ये कहीं कहीं फॉर्मूला आपको ये भी लिखा हुआ मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे जो स्मॉल एन है वो क्या है, टोटल नंबर ऑफ टर्न, ठीक है, और स्मॉल एन क्या है, पर यूनिट लेंथ में टर्न की संख्या। तो बस दोनों में यही अंतर होता है। कहीं कठिन लग रहा है ना, कहीं कुछ कठिन नहीं है भैया, बस है क्या कि प्रेजेंस ऑफ माइंड आप यहीं पे रखेंगे फिर कोई डेरिवेशन कठिन नहीं है। लेकिन हाँ, कठिन तब हो जाते हैं जब आप फिजिकली यहीं बैठे होगे और मेंटली यार मम्मी ने क्या खाना बनाया है, यार कल काम करना था भूल गए, यही सब सोचोगे तब कठिन लगती है, ठीक है। तो डेरिवेशन बहुत इजी है, बस आपको एक बार प्रैक्टिस करना है। अब उसके बाद ये तो हो गई मिड पे solenoid में कितनी फील्ड होती है। अगर एंड पे बात करें, अगर हम कहें एट वन एंड, कुछ करना नहीं होता भैया, बस मिड का जस्ट आप आधा कर दो, तो बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, mu naught N I by, ये आ जाती है solenoid के एंड पे, ये आती है solenoid के मिड पे, ठीक है। तो ये हो गया भैया आज का टॉपिक कि solenoid होती क्या है, इसका काम क्या होता है, ये कैसे जानते हैं कि solenoid में कहाँ पर फील्ड स्ट्रांग होती है, कहाँ पर फील्ड वीक होती है, और स्ट्रांग होती है तो कितनी होती है, ये सब चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे बहुत अच्छे से डिस्कस की।
तो आज के भी हम लोग वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे और भी लोग बेनिफिट हो सकें और मैं आपके पास और भी अच्छे तरीके से कंटेंट लाता रहूँगा। कोई भी डाउट अगर आपको हो रहा है कि नहीं सर ये कैसे समझ में नहीं आया, तुरंत कमेंट में कमेंट करिए, आपको आंसर मिलेगा तुरंत, ठीक है। अगर टाइप करने वाला होगा तो मैं तुरंत बता दूंगा, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में आपको उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको श्योर मिलेगा, ये मेरी गारंटी, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम लोग भी इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, take care and bye bye.